हम बनाते हैं बनाना शेक, बनाना शेक बनाने के लिए जिस सामेकरी के हमें जरूरत होगी वो है एक लास दूट, हरी इलाइची पाउडर, चीनी, आइस क्यूग, दो बनाना शील कर और मैंने पीसेज में कर लिए हैं, घिसी हुई गरी, कटे हुए बादाम और काजू, चैरी कुछ पीसेज, सबसे पहले हम मिक्सर में एक ग्लास दूट डालेंगे, इसके बाद जो हमने दो बनाना के छील कर पीस कर लिए हैं, दो बनाना को डालेंगे, दो बनाना शेक के लिए एक ग्लास दूट और दो बनाना परियाप्त है, तीन चम्मा सक्कर में डाल रही हूँ, आप अपने इच्छा के अनुसार इसे कम जादा भी कर सकते हैं आइस क्यूब और इलाइची पाउडर ये सर्दियों में ठंडा-ठंडा पीने में बहुत अच्छा लगता है तो आप इसको एक बार अपने घर में जरूर ट्राई करें बस इसको 2 मिनट के लिए मिकसर में डालकर और चला लेना है देखिए हमारा बनाना शेक मिक्स हो गया और अच्छे से बनकर स्यार हो गया है इसको आप सटकरने के लिए 2 ग्लाविस ले लेगे और इसमें मैंने बनाना के slice लगा रखे हैं जो कि देखने में थोड़ी से अच्छे लग रहे हैं आप इसको और ठंडा पीना चाहते हैं तो थोड़ी देर आप इसको फिरिज में रखें फिर भी आप पी सकते हैं बस इसको घिसी हुई गरी से कटे हुए बादाम और काजू से और कलर को चैरी से जानिस करें और इसको घर में एक बाद जरो ट्राइब करें और आपको कैसा लगा मुझे बताएं और यदि आप कोई अच्छा लगे तो इसे प्लीज लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम इसा अपना ध्यान रखें बनाना शेक पीने बहुत अच्छा लगता है एक बाद जरूर इससे ट्राइब करें लाश्ट में थोड़ी सी गीसी हुई उनकी गरी और काजू बदामसे से गार्निस करें किलाइची पाउडर डालें लोकिस वाद में और अच्छा लगेगा और अपना भयाल लखें थान्यवाद कराओ मेंब झार लगता है कि लित में करें को खऴखें लाद में लगता और करेंते Ihnenे चंचा लंत सुर्पट और अङ्शंगर के में लगता है झाल झाल